नमस्कार साथियों, यह लीगल शब्दों पर आधारित डिक्टेशन है जो 80 शब्द प्रति मिनट की गति से बोली जाएगी। डिक्टेशन ठीक पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगी। स्टार्ट। अगला प्रश्न प्रतिकर के परिमाण से संबंधित है विराम। यद्यपि वादी ने विभिन्न शीर्षों के अधीन नुकसानी के लिए दावा किया है, तथापि उन्हें दो शीर्षों के अधीन वर्गीकृत किया जा सकता है, धनीय और अधनीय विराम। धन संबंधी हानि के अधीन उसने उपार्जन की नुकसानी, अस्पताल ले जाने के लिए उपगत व्यय और अतिरिक्त आहार, मोटर साइकिल के लिए नुकसानी, भावी उपार्जन की नुकसानी को सम्मिलित किया है विराम। अधनीय हानि के अधीन पीड़ा, यातना, आघात और सुख सुविधाओं की हानि के लिए प्रतिकर आता है विराम। इन दावों में से प्रत्येक का प्रतिवादियों द्वारा विरोध किया गया है विराम। दावे का प्रथम शीर्ष 24 जून 1977 से 1 अगस्त 1977 तक की कालावधि के लिए आय की हानि है, जिसके लिए वादी ने 2500 रुपये का दावा किया है विराम। अधिकरण ने 1500 रुपये अधिनिर्णीत किया है विराम। दोनों पक्षकारों की ओर से इस बारे में आक्षेप किया गया है विराम। पिटिशनर के हितबद्ध परिसाक्ष्य के सिवाय उसका वेतन साबित करने के लिए कोई साक्ष्य नहीं है विराम। पिटिशनर के अनुसार वह जे आर अस्पताल वर्कला में प्रतिमास एक हजार पाँच सौ रुपये के वेतन पर नियोजित था विराम। उसने यह भी उल्लेख किया है कि उसे प्राइवेट व्यवसाय करने के लिए भी अनुज्ञात किया गया था, जिससे उसे प्रतिमास पाँच सौ रुपये की आय होती थी विराम। वादी ने अस्पताल प्राधिकारियों की या अन्य साक्ष्य की परीक्षा करके उन्हें साबित करने की इप्सा नहीं की है विराम। यह तथ्य शेष रहता है कि।
उसने अस्पताल में अपना पद अप्रैल 1977 में ही ग्रहण किया था विराम। उसने यह भी स्वीकार किया है कि उसने संदत्त वेतन के लिए किसी रसीद पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं विराम। वह प्रतिदिन त्रिवेंद्रम से वर्कला जाता है विराम। स्वयं इस बात से यह अनुमान निकलता है कि वह ऐसा विख्यात डॉक्टर नहीं था जिसे इस दर पर संदाय किया गया था विराम। इसलिए निचले न्यायालय ने उपार्जन की हानि से संबंधित उसके कथन को स्वीकार न करके सही किया है विराम। पंद्रह सौ रुपये प्रदान करना भी न्यायोचित नहीं था विराम, क्योंकि यह एक ऐसा मामला होगा जहां उस दशा में अधिनिर्णय शुद्ध अटकलबाजी होगा जहां यह सबूत के समर्थ है विराम। जहां तक उपार्जन की हानि साबित करने के लिए वादी के असफल होने का संबंध है, इस शीर्ष के अधीन अधिनिर्णित पंद्रह सौ रुपये को नामंजूर करना होगा विराम। ऐसी ही बात अतिरिक्त पोषाहार शीर्ष के अधीन पिटिशनर द्वारा किए गए दावे के बारे में है विराम। पिटिशनर द्वारा अतिरिक्त पोषाहार पर खर्च की गई रकम के संबंध में कोई सबूत नहीं है विराम। इन सभी को साबित किया जा सकता है और बिना साक्ष्य के इन शीर्षों के अधीन अधिनिर्णय शुद्धतः अटकलबाजी होगा और निचले न्यायालय ने यह अधिनिर्णित करके सही कार्य नहीं किया था विराम। इसलिए इस शीर्ष के अधीन अधिनिर्णित तीन सौ पचास रुपये को भी नामंजूर करना होगा विराम। मद संख्या चार के अधीन दावा मोटरसाइकिल की मरम्मत के लिए दावाकृत रकम है विराम। पिटिशनर द्वारा तीन हजार रुपये का दावा किया गया था विराम। निचले न्यायालय ने दो हजार आठ सौ रुपये अधिनिर्णित किया है विराम। यह स्टैंस एंड कंपनी त्रिवेंद्रम के मरम्मत संबंधी बिल प्रदर्श ए पाँच पर आधारित है विराम। यद्यपि यह दर्शित करने के लिए कोई साक्ष्य नहीं है कि इस रकम को दावा करने के पूर्व संदत्त कर दिया गया था, तथापि यह एक ऐसी मद है जिसका पिटिशनर द्वारा संदाय किया ही जाएगा और इसलिए निचले न्यायालय द्वारा दो हज़ार आठ सौ रुपये प्रदान किया जाना न्यायोचित है और हम इसे कायम रखते हैं विराम पैरा। अगला शीर्ष जिसके अधीन प्रतिकर का दावा किया जाता है, डॉक्टर की उपार्जन की भावी हानि है विराम। किसी डॉक्टर की उपार्जन की शक्ति उसके व्यवसाय पर निर्भर करती है विराम। इस बात को उसे साबित करना है कि किस प्रकार उसके उपार्जन की शक्ति कम हो गई है विराम। कोई साक्ष्य नहीं दिया गया है विराम। निचले न्यायालय ने यह बताया है कि भावी उपार्जन पर स्थायी निःशक्तता का कुछ प्रभाव पड़ सकता है विराम। ऐसा प्रतीत होता है उसके द्वारा किया गया दावा बढ़ा चढ़ाकर किया गया है विराम। पिटिशनर साक्षी संख्या एक डॉक्टर ने अभिकथित स्थायी निःशक्तता के बारे में कोई प्रश्न नहीं किया गया था विराम। ऐसा होने पर हम इस शीर्ष के अधीन कोई रकम अधिनिर्णित करना नहीं चा, चाहते विराम। धन्यवाद साथियों।